सपनों के शहन मुंबई में मन्राज ग्रूप पेश करता है मन्राज व्यूँ जो शहर के बीच ओ बीच एक घर खरीतने का मौका दे रहा है आपके बज़ट के अनुकुल शांदार 1BHK और 10 मंजिला टौवर और कीमत सिर्फ 75 लाग रुपे और यह सब उपलप है कुर्ला अनलेडी रोड, साकीना का मेट्रो स्टेशन और अंतराश्व एर्पोर्ट के नजदी मन्राज व्यू में घर होना यानि आराम और सुविदा का पूरा आनंद चल्ली करें अनुकुल बज़ट में आफर केवल सिमित अवदी के लिए पी-म आवाज योजना और लोन सुविदा भी उपलप, शर्टेला वो राजिस्थान की अवनी लेकरा ने पैरलिम्पिक्स में इतियाज रच दिया है अवनी ने 50 मीटर एर राइफल में शुक्रवार को ब्रॉंज मेडल जीता है इससे पहले उन्होंने 10 मीटर एर राइफल में गोल जीता था किसी ओलंपिक्स या पैरलिम्पिक्स में दो मेडल जीतने वाली वो पहली भारत्य महिला बन गई है अवनी के अलावा आज प्रवीन कुमार ने भी देश को मेडल दिलाया उन्होंने हाई जंप में नए एशियन रिकॉर्ड के साथ सिल्वर मेडल जीता ये मेडल उन्हें T64 केटेगरी की हाई जंप में मिला तोक्यो पारलंपिक में देश के लिए पहला गोल जीतने वाली जैपूर की अवनी 50 मीटर एर राइफल में ब्रॉंज मेडल जीता वह एक ओलंपिक या पारलंपिक में दो मेडल जीतने वाली पहली खिलाडी है देवेंद्र जाजरिया पैरलिंपिक में तीन मेडल जीत चुके हैं वही ओलंपिक में कुष्टी में सुशिल कुमार और बैडमिंटन में पीवी सिंदु दो मेडल जीते हैं प्रदान मंत्री नरेद्र मोधी ने पदक जीतने वाले प्रवीन कुमार की प्रशंसा करते हुए कहा कि यह उनकी कड़ी मेनत समर्पन का नतीजा है मोधी ने सोशल मीडिया पर पोस्ट कर कहा प्रवीन के पारलिंपिक में मेडल जीतने पर गर्व है ये उनके कड़ी मेनत और खेल के प्रती समर्पन का नतीजा है उन्हें बताई BRV News के लिए मेगा हाडे की रपोर्ट